आप सब लोगों को हमारे YouTube channel के और एक नए नॉलेजेबल वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में हम क्रिकेट के दिग्गज खिलाड़ी महेंद्र सिंह धोनी जी के ऊपर 35 महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर के बारे में जानेंगे, जो आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव परीक्षा में आ सकता है। तो ये वीडियो को पूरा शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिए, आप बहुत कुछ चीज जान जाओगे। तो चलो ये वीडियो शुरू करते हैं। तो ऐसे ही हम इस वीडियो में महेंद्र सिंह धोनी जी के ऊपर बहुत कुछ चीज जानेंगे। ये रहा पहला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी जी का जन्म किस दिन हुआ था? अगर आप लोग जानते हो तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, और अगर नहीं जानते हो तो वीडियो को देख लो, बहुत कुछ जान जाओगे। इसका उत्तर है 7 जुलाई 1981। तो महेंद्र सिंह धोनी जी का जन्म 7 जुलाई 1981 को हुआ था। ये रहा दूसरा सवाल, महेंद्र सिंह धोनी जी का जन्म भारत के किस राज्य में हुआ था? इसका उत्तर है झारखंड। और झारखंड राज्य के राजधानी रांची में महेंद्र सिंह धोनी जी का जन्म हुआ था। तो यह आप याद रख लो कि महेंद्र सिंह धोनी जी का जन्म 7 जुलाई 1981 को झारखंड राज्य के रांची में हुआ था। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी जी को और किस किस नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर है माही, कैप्टन कूल और msd। तो महेंद्र सिंह धोनी जी को इन नामों से जाना जाता है। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी जी के पिता का नाम क्या है? इसका उत्तर है पान सिंह धोनी। तो महेंद्र सिंह धोनी जी के पिता का नाम है पान सिंह धोनी। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी जी के माता का नाम क्या है? इसका उत्तर है देवकी देवी। तो ये आप याद रख लो कि महेंद्र सिंह धोनी जी के पिता का नाम है पान सिंह धोनी और महेंद्र सिंह धोनी जी के माता का नाम है देवकी देवी। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी जी के बहन का नाम क्या था? इसका उत्तर है जयंती गुप्ता। तो महेंद्र सिंह धोनी जी के बहन का नाम था जयंती गुप्ता। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी जी के बड़े भैया का नाम क्या था? इसका उत्तर है नरेंद्र सिंह धोनी। तो महेंद्र सिंह धोनी जी के बड़े भैया का नाम था नरेंद्र सिंह धोनी। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी क्रिकेट खेलने से पहले किस खेल में सबसे ज्यादा रुचि था? इसका उत्तर है फुटबॉल। तो महेंद्र सिंह धोनी जी को क्रिकेट खेलने से पहले फुटबॉल खेल में सबसे ज्यादा रुचि था। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी जी के पत्नी का नाम क्या है? इसका उत्तर है साक्षी सिंह धोनी। तो महेंद्र सिंह धोनी जी के पत्नी का नाम है साक्षी सिंह धोनी। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी जी के बेटी का नाम क्या है?
इसका उत्तर है जीवा धोनी। तो यह आप याद रख लो कि महेंद्र सिंह धोनी जी के पत्नी का नाम है साक्षी सिंह धोनी और महेंद्र सिंह धोनी जी के बेटी का नाम है जीवा धोनी। ये रहा अगला सवाल, धोनी ने अपना पहला टेस्ट मैच किस दल के खिलाफ खेला था? इसका उत्तर है श्रीलंका। तो धोनी ने अपना पहला टेस्ट मैच श्रीलंका दल के खिलाफ खेला था। ये रहा अगला सवाल, धोनी ने अपना पहला टेस्ट मैच किस दिन खेला था? इसका उत्तर है 2 दिसंबर 2005। तो यह आप याद रख लो कि धोनी ने अपना पहला टेस्ट मैच 2 दिसंबर 2005 को श्रीलंका दल के खिलाफ खेला था। आप लोगों ने तो जान लिया कि धोनी ने अपना पहला टेस्ट मैच किसके साथ खेला था। ये रहा अगला सवाल, जिसमें आपको बताना है कि धोनी ने अपना अंतिम टेस्ट मैच किस दल के खिलाफ खेला था। इसका उत्तर है ऑस्ट्रेलिया। तो यह आप याद रख लो कि धोनी ने अपना पहला टेस्ट मैच श्रीलंका दल के खिलाफ और धोनी ने अपना अंतिम टेस्ट मैच ऑस्ट्रेलिया दल के खिलाफ खेला था। ये रहा अगला सवाल, धोनी ने अपना अंतिम टेस्ट मैच किस दिन खेला था? इसका उत्तर है 26 दिसंबर 2014 को। ये रहा अगला सवाल, आप लोगों ने तो जान लिया कि महेंद्र सिंह धोनी 2014 में अंतिम टेस्ट मैच खेले थे। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी टेस्ट क्रिकेट से संन्यास यानी रिटायरमेंट लेने के बाद टेस्ट क्रिकेट के कप्तान कौन बने हैं? इसका उत्तर है विराट कोहली, जिनको हम रॉन मशीन के नाम से जानते हैं। तो महेंद्र सिंह धोनी टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने के बाद टेस्ट क्रिकेट के कप्तान विराट कोहली बने हैं। ये रहा अगला सवाल, धोनी ने पहला वनडे मैच किस दल के खिलाफ खेला था? इसका उत्तर है बांग्लादेश। तो धोनी ने अपना पहला वनडे मैच बांग्लादेश दल के खिलाफ खेला था। ये रहा अगला सवाल, धोनी अपना पहला वनडे मैच किस दिन खेला था? इसका उत्तर है 23 दिसंबर 2004। तो यह सब आप याद रख लो कि धोनी जी ने अपना पहला वनडे टेस्ट 2020 किस दिन खेला था, ये सब याद रख लो। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी अपना पहला 2020 मैच किस दल के खिलाफ खेला था? इसका उत्तर है दक्षिण अफ्रीका। ये रहा अगला सवाल, धोनी ने अपना पहला 2020 मैच किस दिन खेला था? इसका उत्तर है 1 दिसंबर 2006। तो यह आप याद रख लो कि धोनी ने अपना पहला 2020 मैच 1 दिसंबर 2006 को साउथ अफ्रीका यानी दक्षिण अफ्रीका दल के खिलाफ खेला था। ये रहा अगला सवाल, क्रिकेट में धोनी जी के साठ के पीछे कितने नंबर लिखा जाता है? इसका उत्तर है 7। आप लोगों ने तो जान लिया था कि धोनी जी का जन्म 7 जुलाई 1981 को हुआ था, इसीलिए हो सकता है वो 60 के पीछे नंबर 7 लिखते हैं। ये रहा अगला सवाल, धोनी रणजी ट्रॉफी में पहले किस राज्य की तरफ से खेल रहे थे?
इसका उत्तर है बिहार। तो धोनी रणजी ट्रॉफी में पहले बिहार राज्य की तरफ से खेल रहे थे। ये रहा अगला सवाल, धोनी रणजी ट्रॉफी में बिहार दल से किस साल से खेल रहे थे? इसका उत्तर है 1999 से 2004 तक। तो धोनी रणजी ट्रॉफी में बिहार दल के तरफ से 1999 से 2004 तक खेल रहे थे। ये रहा अगला सवाल, धोनी 2004 के बाद किस राज्य की तरफ से रणजी खेल रहे थे? इसका उत्तर है झारखंड। तो यह आप याद रख लो कि महेंद्र सिंह धोनी पहले बिहार राज्य की तरफ से खेल रहे थे और उसके बाद 2004 के बाद झारखंड के तरफ से रणजी ट्रॉफी खेल रहे थे। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी जी को किस साल राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला था? इसका उत्तर है 2007। तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो कि खेल विभाग में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है, वो महेंद्र सिंह धोनी जी को साल 2007 में मिला था। ये रहा अगला सवाल, धोनी जी को कितने बार ICC one day player of the year से सम्मानित किया गया है? इसका उत्तर है दो बार। तो धोनी जी को दो बार ICC one day player of the year से सम्मानित किया गया है। आप लोगों ने तो जान लिया कि महेंद्र सिंह धोनी जी को दो बार ICC one day player of the year से सम्मानित किया गया था। पर यह रहा अगला सवाल जिसमें आपको बताना है कि धोनी जी को किस किस साल ICC one day player of the year से सम्मानित किया गया था। इसका उत्तर है 2008 और 2009। तो इन दो साल को धोनी जी को ICC one day player of the year से सम्मानित किया गया था। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी जी को किस साल पद्मश्री का पुरस्कार मिला था? इसका उत्तर है 2009। तो महेंद्र सिंह धोनी जी को साल 2009 में पद्मश्री का पुरस्कार मिला था। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी जी को किस साल पद्म भूषण पुरस्कार मिला था? इसका उत्तर है 2018। तो महेंद्र सिंह धोनी जी को साल 2018 में पद्म भूषण पुरस्कार मिला था। ये पुरस्कार आप सब याद रख लो, हो सकता है इसमें से एक नंबर आपकी परीक्षा में आ सकता है। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी किस हाथ से बल्लेबाजी और गेंदबाजी करते हैं? इसका उत्तर है दाएं हाथ यानी राइट हैंड। तो महेंद्र सिंह धोनी अपने दाएं हाथ से बल्लेबाजी और गेंदबाजी करते हैं। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी किस दिन 10,000 रन बनाने वाले चौथे भारतीय क्रिकेटर बने थे?
इसका उत्तर है 14 जुलाई 2018 को। तो महेंद्र सिंह धोनी 10,000 रन बनाने वाले चौथे भारतीय क्रिकेटर 14 जुलाई 2018 को बने थे। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी किस साल टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लिए थे? अगर आप ये वीडियो पर अच्छी तरह से देख रहे हो तो इसका उत्तर आपको पता होना चाहिए। इसका उत्तर है 2014, क्योंकि धोनी अपना अंतिम टेस्ट मैच 26 दिसंबर 2014 को ऑस्ट्रेलिया का द, ऑस्ट्रेलिया दल के खिलाफ खेला था और उसके बाद वो टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लिए थे। आप लोगों ने तो जान लिया कि धोनी 2014 में टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लिए थे, पर यह रहा अगला सवाल जिसमें आपको बताना है कि धोनी एक दिवसीय यानी वनडे मैच और 2020 मैच से कप्तान का पद कब छोड़े थे? इसका उत्तर है 7 जनवरी 2014 को। तो धोनी 7 जनवरी 2014 को एक दिवसीय और 2020 मैच के कप्तान का पद छोड़े थे। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी अपने दोस्तों में किस नाम से जाने जाते हैं? इसका उत्तर है माही। तो महेंद्र सिंह धोनी अपने दोस्तों में माही के नाम से जाने जाते हैं। ये रहा अगला सवाल, महेंद्र सिंह धोनी जी के ऊपर बना चलचित्र का नाम क्या था? इसका उत्तर है msdhoni the untold story, जिसमें सुशांत सिंह राजपूत महेंद्र सिंह धोनी के किरदार निभाए थे। तो यह आप याद रख लो कि महेंद्र सिंह धोनी जी के ऊपर बना चलचित्र का नाम था msdhoni the untold story. ये रहा अगला सवाल और आखिरी सवाल इस वीडियो का, महेंद्र सिंह धोनी किस साल भारत को आईसीसी वर्ल्ड कप जितवाए थे? इसका उत्तर है 2011। तो महेंद्र सिंह धोनी साल 2011 का आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप जितवाए थे। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा और आप ये 35 महत्वपूर्ण प्रश्न के उत्तर से कितने का सही जवाब दिए हो, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और हो सके तो वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही ज्ञान पाने के लिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।